अब मैं आपको बोलूं कि एक ऐसा कॉन्टेस्ट है जिसमें विनर जो है वो टीम के रैंक या फिर पॉइंट से डिसाइड नहीं होता, तो आपको भी सुन के अच्छा लगेगा ना। और हां, साथ में यह भी बता दूं कि अगर नहीं जीते तो अगले मैच में प्राइज मनी ऐड हो जाता है, यानी हर मैच में प्राइज मनी बढ़ता जाता है जब तक कोई जीत नहीं लेता। सही सुना आपने कि एक ऐसा कॉन्टेस्ट है जिसका नाम है Gamethon MVP contest. MVP यानी मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर, यानी सबसे ज्यादा पॉइंट्स लाने वाला प्लेयर। Gamethon MVP में आपको 4 प्लेयर चुनने पड़ते हैं जिनका आपको लगता है कि ये सबसे ज्यादा फैंटेसी पॉइंट ला सकते हैं, यानी कि एक wicket keeper, एक Batsman, एक बॉलर और एक ऑलराउंडर। ये बन गई आपकी एमवीपी टीम और आप ऐसी मल्टीपल टीम बना सकते हो। अब विनिंग कैसे डिसाइड होगी ये तो बहुत इंटरेस्टिंग है। मैच पूरा होने पर एमवीपी निकाले जाते हैं। अगर आपके चारों एमवीपी सही हुए तो जैकपॉट प्राइज, और अगर कोई भी 3 सही हुए तो बम्पर प्राइज। अब अगर कोई नहीं जीता तो प्राइज मनी अगले मैच में ऐड हो जाती है, जिससे आप अगले मैच में ज्यादा जीत सकते हो। और इस मैच का प्राइस पूल आपकी एंट्री फीस से बनता है, यानी जितने ज्यादा लोग उतनी बड़ी विनिंग अमाउंट, इसलिए भैया ज्यादा से ज्यादा लोगों में फैलाओ। एंट्री फीस मात्र 5 रुपए से शुरू।
किसी और ऐप में नहीं है ऐसा लॉस बचाओ contest.
Download the app now from www.gamethon.live.